एक संत आप बता दीजिए, एक संत जिन्होंने किसी धर्म की बुराई की हो, एक संत जिन्होंने किसी धर्म की बुराई की हो, कभी नहीं होगा ही नहीं, मिलेगा ही नहीं, क्योंकि उसको मालूम है कि क्या चीज है। और पुरोहित लोग इसी सब चक्कर में पड़ा हुआ रहता है, पढ़ेगा ही नहीं। सबको लगता है कि हम खतरे में हैं, सबको लगता है। और इस देश में मुस्लिमों को तो सबसे ज्यादा लगता है कि हम खतरे में हैं। पता नहीं कैसे लगता है, लेकिन लगता है कि हम खतरे में। हमको आज तक समझ में नहीं आया कि उस लोगों को लगता कैसे कि खतरे में। एगो चाचा है हमारे हैदराबाद के, एक तो हमारे हैदराबाद के चाचा हैं, उनका जब स्पीच सुन लीजिए ना वो फिजिक्स के बारे में बात करेंगे, ना केमिस्ट्री के बारे में बात करेंगे, ना पॉलिटी के बारे में बात करेंगे, ना वो चांद के बारे में बात करेंगे चांद पे जाना है, ना नासा वैज्ञानिक बनने के बारे में बात करेंगे, ना डॉक्टर बनने के बारे में बात करेंगे। उनका एक ही तरीका है, उनको लगता है कि वो बहुत खतरे में, और उनको लगता है कि देश में जितने मुस्लिम हैं वो सब खतरे में हैं। वो अलग ही डोज दिए हुए बच्चे लोग को, लो बाबू, लो बाबू, लो जाओ। अंबेडकर तो ऐसा नहीं किए, अंबेडकर भी तो थे, उनको भी तो सताया गया था, स्कूल में घुसने दिए दिया जाता था, स्कूल से बाहर वो बैठता था वो आदमी, पानी नहीं पीने दिया जाता था, दलित परिवार से था, गलती से तो स्कूल में एडमिशन हो गया, क्योंकि उनके पिताजी जो थे वो ब्रिटिशर्स की सेना में काम करते थे, तो पैरवी लगा, स्कूल में एडमिशन हो गया, नहीं तो स्कूल में एडमिशन भी नहीं होता। पूरे स्कूल में एक दलित, एक अंबेडकर, इतना सताया गया। उन्होंने तो कभी नहीं कहा कि दलित, दलितों खतरे में है दलित, उन्होंने कहा पढ़ो। उन्होंने एक बात कही, पढ़ो। तभी तो अंबेडकर ने कहा ना कि शिक्षा जो है, एजुकेशन जो है, वो शेरनी का दूध है। एजुकेशन जो है वो शेरनी का दूध है, जो पिएगा वही दहाड़ेगा। एजुकेशन। अंबेडकर ने नहीं कहा कि लड़ो, दलितों को सताया जा रहा है, दलितों को कमजोर बनाया जा रहा है, लड़ो, नहीं, उन्होंने कहा पढ़ो, पढ़ो।